आपका स्वागत, अभिनंदन है। आज एक महत्वपूर्ण और विशिष्ट विषय पर हम चर्चा करेंगे। सितंबर माह में भाषा चिंतन को लेकर तथा अनुवाद को लेकर जो विचार विमर्श किया जाता है, उनमें तीन महत्वपूर्ण राष्ट्रीय स्तर के पर्व, सारस्वत पर्व, सारस्वत उत्सव, उनका आयोजन होता है, जिसमें पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस, चौदह सितंबर को Hindi दिवस और अब तीस सितंबर, जो कि विश्व का एक ऐतिहासिक दिवस बन गया है, उसे हम अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस के रूप में आयोजित करते हैं। पूरे देश को, पूरी दुनिया को परस्पर जोड़ने, परस्पर संवाद स्थापित करने, वैश्विक संवाद के रूप में अपनी पहचान बनाने का काम अनुवाद करता है। एक बहुदिशागामी, बहुआयामी सेतु की भूमिका अनुवाद की बनी रहती है, जो पूरे विश्व के भिन्न भिन्न भाषा भाषी भिन्न भिन्न विषयों के विशेषज्ञों के बीच में एक संपर्क का, एक सेतु का काम करता है। मनुष्य का परस्पर संवाद हजारों बोलियों, उपबोलियों, भाषाओं, उपभाषाओं के माध्यम से होता है, किंतु विश्व के अनेक देशों के बीच वहां के नागरिकों के मध्य संवाद भिन्न भिन्न भाषा भाषी होने पर भी यदि संभव होता है तो उसका श्रेय अनुवाद को ही जाता है। भारत विश्व के अनेक देशों में सबसे अधिक समृद्ध और संपन्न देश इसलिए है क्योंकि यहाँ 1600 से भी अधिक भाषाएं, उपभाषाएं, बोलियां, उपबोलियां लिखित और मौखिक रूप में मौजूद हैं। परस्पर संवाद का सशक्त माध्यम इन बोलियों, भाषाओं के बीच अनुवाद के ही द्वारा संभव होता है। इसी देश विदेश और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय अपेक्षा, आवश्यकता और उपादेयता को देखते हुए अनुवाद को अब महत्व दिया जा रहा है, जिसका वह शताब्दियों पूर्व अधिकारी था।
जिस पर न जाने कितने आक्षेप आरोप लगाए जाते थे, जिसे दोयम दर्जे का कार्य माना जाता था, आज वह अग्रिम पंक्ति में प्रतिष्ठित हो गया। उसकी प्रतिष्ठा निरंतर बढ़ रही है और पूरे विश्व ने अनुवाद की प्रासंगिकता को, उसकी महत्ता को अब स्वीकार किया है। इसलिए स्रोत भाषा में उपलब्ध ज्ञान संपदा के आदान प्रदान का सशक्त माध्यम और सहज साधन अनुवाद को मानते हुए अब पूरा विश्व, पूरी दुनिया प्रतिवर्ष 30 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाने का पावन पुण्य आयोजन करती है। पूरे विश्व की संवाद भाषा अर्थात अनुवाद, इसके प्रदेय को, उसके रचनात्मक भूमिका को, वैश्विक विकास और उन्नयन में उसकी महत्ता को रेखांकित करने, उद्घाटित करने के लिए ही दुनिया अब, विश्व अब 30 सितंबर के दिन प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस का आयोजन करता है, उसकी महत्ता को रेखांकित करता है और एक तरह से विश्व भाषाओं के उत्सव के रूप में इसका हर्षोल्लास के साथ आयोजन किया जाता है। दुनिया के हजारों लाखों अनुवादकों को, अनुवाद कर्म को नमन करते हुए, उनके अवदान का पुण्य स्मरण करते हुए, बाइबल के अनुवादों और अनुवादकों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हुए भी इस दिवस का आयोजन किया जाता है और अनुवाद और देशज भाषाओं के परस्पर आदान प्रदान को, भाषाओं को विलुप्त होने से बचाने के उद्देश्य के लिए यह दिवस सहर्ष सगर्व प्रतिवर्ष मनाया जाता है। भाषा के जन्म से ही अनुवाद की आवश्यकता सृष्टि में बनी हुई है। यह आज के आधुनिक युग में न केवल प्रासंगिक है, बल्कि अपरिहार्य भी बन गया है। किसी भी समाज, देश का चौमुखी और बहुमुखी विकास अनुवाद के बिना संभव ही नहीं है। अनुवाद की प्रासंगिकता का केवल एक यही आयाम नहीं है, कई अन्य आयामों से भी अवलोकित किया जा सकता है। अनुवाद दिवस का आयोजन बाइबल के प्रसिद्ध और प्राचीनतम अनुवादक एवं संरक्षक सेंट जेरोम की स्मृति में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। सेंट जेरोम ने हिंदू बाइबल का, हिब्रू बाइबल का अध्ययन कर इसका लैटिन में प्रथम अनुवाद किया था। The International Federation of Translators FIT ने उन्नीस सौ तिरपन में अपनी स्थापना के समय से ही अनुवाद दिवस को सेंट जेरोम के सम्मान एवं भाषाविदों के अपने समुदाय और अनुवाद के पेशे का समर्थन करने के उपाय के रूप में इसे आयोजित करने का आह्वान किया था। हालांकि 1961 तक इसे धार्मिक तौर पर मनाया जाता था क्योंकि सेंट जेरोम बाइबल के अनुवादक थे, लेकिन बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे तक आते आते एफआईटी ने इसे अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस के रूप में अर्थात इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे के रूप में आयोजित करने का निर्णय लिया।
अनुवाद शब्द अनुजमावाद से बना संस्कृत व्याकरण के अनुसार वद धातु का अर्थ है बोलना या कहना। वद धातु में यह प्रत्यय जुड़ने से यह भाववाचक संज्ञा बन जाता है, जिसके जुड़ने के बाद शब्द का अर्थ कहने की क्रिया के रूप में या कही हुई बात को पुनर्व्यक्त करने के रूप में किया जाता है। वाद शब्द अनु उपसर्ग के जुड़ने से अनुवाद बन जाता है। सामान्यतः अनु उपसर्ग का अर्थ पीछे या बाद में लिया जाता है। इसलिए इसका शाब्दिक अर्थ यह हुआ कि किसी कही हुई बात को बाद में या फिर से दोहराना या पुनः कथन करना। संस्कृत का यह अनुवाद शब्द Hindi में आकर भाषा अनुवाद कहलाने लगा। भाषा अनुवाद अर्थात किसी एक भाषा में कही गई बात को बोलचाल की प्रचलित भाषा में, बोधगम्य भाषा में या संप्रेषणीयता को प्रमुखता देने वाली भाषा में फिर से कहना। इस प्रकार पारिभाषिक रूप में अनुवाद का अर्थ हुआ किसी एक भाषा की किसी उक्ति, वस्तु, विषय या कथन के अर्थ को अक्षुण्ण रखते हुए दूसरी भाषा में, यानी लक्ष्य भाषा में, उसे यथासंभव, यथावत या मूल भाषा के शब्दों के स्थान पर अनुवाद का प्रयोग हो, भाषा के शब्दों में उसे प्रकट किया जाए, इस रूप में उसको लिया जाता है। भारतीय दर्शन, मीमांसा, उपनिषद, वैदिक साहित्य, छाया, भाषा, टीका, व्याख्या, भाषा अनुवाद, भाषांतरण, तर्जुमा और उल्था आदि अनेक शब्दों की सुदीर्घ यात्रा के कारण आज पूरी दुनिया में स्वागत के योग्य बन गए हैं। 19वीं शताब्दी के अंत में आकर पारिभाषिक शब्द अनुवाद के रूप में इसकी स्वीकृति और मान्यता भी हो गई है। Hindi में अनुवाद शब्द का प्रयोग अंग्रेज़ी के ट्रांसलेशन शब्द के समतुल्य या पर्याय रूप में किया जाता है। वस्तुतः लैटिन भाषा से आगत शब्द है और ट्रांस तथा लेशन के योग से बने हुए इस शब्द में ट्रांस का अर्थ है पार, जैसे ट्रांस यमुना, ट्रांसपेरेंट, और लैटिन से बने हुए लेशन शब्द का अर्थ है ले जाना। यानी कोई वस्तु जो इस तरफ़ है, इस पार है, उसे उस पार ले जाने की क्रिया जहाँ होती है, वह अनुवाद है। इसलिए ट्रांसलेशन का निश्चित और निहित अर्थ, मूलार्थ इस पार से उस पार या दूसरे पार ले जाने की क्रिया है। कह सकते हैं कि एक भाषा के कथ्य को, अर्थात स्रोत भाषा की वस्तु को दूसरी भाषा, अर्थात लक्ष्य भाषा में ले जाने की प्रक्रिया ही ट्रांसलेशन या अनुवाद कहलाती है। पारंपरिक रूपों में प्रयुक्त होने वाले अनेक शब्दों के स्थान पर आज जिस पारिभाषिक शब्द विशेष में, विशेष के रूप में अनुवाद शब्द का प्रयोग होता है, वह एक भाषा में कही गई बात को दूसरी भाषा में यथासंभव मूलवत व्यक्त करने की प्रक्रिया के द्योतक के रूप में होता है।
जिस मूल भाषा में बात कही जाती है उसे स्रोत भाषा और जिस भाषा में अनुवाद करना होता है उसे लक्ष्य भाषा कहा जाता है। इस तरह अनुवाद एक भाषा में कही हुई बात को दूसरी भाषा में यथासंभव समतुल्य या सममूल्य अथवा दोनों के रूप में पुनर्सृजित करने की प्रक्रिया है। 30 सितंबर प्रतिवर्ष भारत और पूरी दुनिया के विश्वविद्यालयों में, शिक्षण संस्थानों में, अनुवाद सेवी संस्थाओं में अनुवाद से संबंधित विभिन्न संवाद, परिसंवाद, गोष्ठियों और कार्यशालाओं का आयोजन किया जाता है। अनुवाद की स्थिति, परिस्थिति, महत्व, तकनीक, संभावनाओं आदि पर, उसके इतिहास पर, उसके भविष्य पर सार्थक चर्चा, परिचर्चा और विमर्श आदि किए जाते हैं। अनुवादक तथा द्विभाषी, द्विभाषीय एक प्रकार से सांस्कृतिक दूत अर्थात कल्चरल एम्बेसडर के रूप में देश में और विदेश में काम करते हैं। ऐतिहासिक रूप से देखें तो हमें यह भी स्पष्ट हो जाता है कि अनुवाद का जन्म धर्म और धार्मिक ग्रंथों के प्रचार प्रसार से ही हुआ था, लेकिन धीरे धीरे समय बदलता गया। अनुवाद न सिर्फ धार्मिक क्षेत्र तक सीमित रहा, अपितु सभ्यता, संस्कृति, संचार, वाणिज्य, व्यवसाय, शिक्षा, अंतर सांस्कृतिक संवाद, पर्यटन, सॉफ्टवेयर, इंटरनेट आदि के क्षेत्र में भी उसकी आवश्यकता निरंतर बढ़ती चली गई। आधुनिक युग संचार क्रांति तथा सूचना प्रौद्योगिकी का युग है। इस संदर्भ में अनुवाद की प्रासंगिकता एवं उपादेयता आज असंदिग्ध है। ज्ञान विज्ञान एवं तकनीक के क्षेत्र में जिस प्रकार निरंतर उन्नति एवं प्रगति होती जा रही है, संपूर्ण विश्व एक छोटी इकाई बनता जा रहा है, सिकुड़ता जा रहा है। भूमंडलीकरण की अवधारणा एवं विश्वग्राम की संकल्पना का आधार संचार तथा अनुवाद को माना जाता है। आज जिस प्रकार ज्ञान विज्ञान का क्षितिज विस्तृत हो रहा है, वैसे ही देश विदेश के अनेक भाषा भाषी समुदायों का मिलन भी संभव होता जा रहा है। ज्ञान विज्ञान के विश्वव्यापी प्रचार प्रसार से मानव चेतना नए आयामों को छूती दिखाई दे रही है। विश्व बंधुत्व और पारस्परिक संवेदनाओं की अभिव्यक्ति को प्रस्तुत करने के लिए अनुवाद एक उपयोगी विधा, एक उपयोगी अनुशासन के रूप में स्थापित होता जा रहा है। बहुसंचार और बहुराष्ट्रीयता के इस आंदोलन तथा अभियान से भाषा को जो भी एक प्रौद्योगिकी बनने का अवसर मिल गया है। परिणामतः अनुवाद इस प्रौद्योगिकी की रीढ़ की हड्डी बन गया है। यानी अनुवाद जो है वह सूचना प्रौद्योगिकी और भाषा प्रौद्योगिकी के लिए अत्यंत आवश्यक बन गया, एक आधारशिला के रूप में उसका उपयोग किया जा रहा है, जिसमें संदेह नहीं कि विश्व की सभ्यताओं और संस्कृतियों के विकास, उनके परस्पर आदान प्रदान में अनुवाद की विशेष भूमिका रही है, असंदिग्ध भूमिका स्वीकृत है। विभिन्न सभ्यताओं संस्कृतियों को जानने और समझने के लिए अनुवाद के माध्यम बनाने का एक सिलसिला, एक क्रांति इस दिशा में आई है।
भारतीय दर्शन, बौद्ध धर्म, गीता, उपनिषद, कुरान, बाइबल, पंचतंत्र, महाभारत, रामायण, कृष्ण कथाएँ, ऐसी बहुत सारे प्राचीन ग्रंथों का वैश्विक स्तर पर प्रचार प्रसार अनुवाद द्वारा ही संभव हो सका है। इससे साहित्य और कला के विश्व चेतना का विकास हुआ। सांस्कृतिक एकता को विकसित करने में भी उसकी भूमिका उल्लेखनीय रही। वास्तव में अनुवाद एक सांस्कृतिक सेतु का कार्य अब पूरी दुनिया में करने लगा। एक बहुआयामी, बहुदिशागामी सेतु के रूप में, जिसके ऊपर नीचे दाएं बाएं से अनेक भाषाई मार्ग खुलते हैं, प्रशस्त होते हैं, जो निर्बाध आवागमन के राह खोलते हैं, आदान प्रदान की दिशाएं उजागर करते हैं। आज पूरे विश्व में अनुवाद कर्म का अभिनंदन मुक्त कंठ से और खुले हाथों से हो रहा है। अनुवाद ने ही हमारे वेद पुराण, उपनिषद, पुरा कथाओं की विरासत, पंचतंत्र, गीता, रामायण, महाभारत, तिरुवल्लुवर, गुरु ग्रंथ साहब, सुब्रमण्यम सुब्रमण्यम भारती, न जाने ऐसे कितने कालगई कालजयी ग्रंथ और रचनाकारों को विश्व की भाषाओं में पहुंचाकर हमारी मनीषा का परचम लहराया। आज पूरे विश्व में कबीर को, घनानंद को, सूर और तुलसी को, जायसी को, इस प्रकार के बहुत ही महत्वपूर्ण और दुर्लभ कवियों को अनुवाद के माध्यम से पढ़ा और आत्मसात किया जा रहा है। प्राचीन काल में अनुवाद सर्जनात्मक साहित्य तक ही सीमित था, परंतु आज अनुवाद हमारे जीवन व्यवहार की वस्तु बन गया है। विभिन्न राष्ट्रों की साहित्यिक और सांस्कृतिक विरासत का आदान प्रदान अनुवाद द्वारा ही अब संभव है। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में, तकनीक और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, मीडिया और संचार माध्यमों के क्षेत्र में ऐसे अनेक अनुशासन हैं जहां अनुवाद की गति बहुत तीव्रता से स्वीकार की गई है। विश्व के विभिन्न साहित्यों के बीच में परस्पर आदान प्रदान अनुवाद के माध्यम से संभव है। आज हम शेक्सपियर को, कॉलरिज को, गेटे को, मैक्स मूलर को यदि पढ़ पाते हैं, यदि जान पाते हैं, शैली को, कार्ल मार्क्स को, देरिदा को यदि हम पढ़ पाते हैं, तो वह अधिकतर उसका श्रेय अनुवाद को ही जाता है। अनुवाद के माध्यम से अन्य भाषाओं के साहित्य का अध्ययन करने से जिन नई अभिव्यक्तियों, संवेदनाओं, विचारधाराओं, जीवनानुभूतियों और साहित्य शैलियों का भी परिचय मिलता है, वे हमारे जीवन के साथ साथ हमारी चिंतन शक्ति और साहित्य सर्जना को भी प्रभावित करती हैं, प्रेरित करती हैं। उनसे हमें वैचारिक धरातल पर बहुत से नवीन बिंदुओं की ओर उन्मुख होने, अग्रसर होने के अवसर भी प्राप्त होते हैं। विश्व की बात छोड़ें, भारत जैसे बहुभाषा भाषी बहुसांस्कृतिक देश में भी अनुवाद की उपादेयता और प्रामाणिकता असंदिग्ध है।
भारत की विभिन्न भाषाओं में रचित भारतीय साहित्य के इतिहास की सार्वभौमिकता को सिद्ध करने के लिए अनुवाद एक का ही आश्रय अंततः लेना पड़ता है। विश्व में मानवीय ज्ञानात्मक एवं भावात्मक संवेदनाओं को बदलने में अनुवाद कारगर सिद्ध होता है। चाहे वैचारिक आदान प्रदान की चेतना से, सामाजिक वैचारिकता से परिवर्तन की बात करें या आधुनिक नवजागरण में पश्चिम के नए ज्ञान विज्ञान से हमारे ज्ञान और चेतना को विकसित करने की बात करें, हमें और पूरे विश्व को अनुवाद का सहारा लेना ही पड़ता है। अनुवाद ने ही दुनिया को हमारे दर्शन, धर्म, भक्ति, प्रेम, नीति, ज्योतिष, खगोल शास्त्र, युद्ध शास्त्र, धर्मशास्त्र, वैद्यक ग्रंथ, नाट्यशास्त्र और संस्कृत की विश्वजयी साहित्य से अवगत कराया। हमारी सैकड़ों भाषाओं की साहित्य विचार और चिंतन की समृद्ध परंपरा से अनुवाद ने ही पूरे विश्व को अवगत कराया, परिचित कराया और उपकृत किया। अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 24 मई 2017 में प्रस्ताव पारित करके यह उद्देश्य स्पष्ट किया कि दुनिया के देशों को निकट लाने, संवाद में सहायता करने तथा सहयोग के लिए अनुवाद की भूमिका को निर्धारित किया जाए, उसे महत्वपूर्ण बनाया जाए। यह विश्व शांति और विकास में एक बड़ी भूमिका निभा सकता है, इसलिए अनुवाद को एक सशक्त साधन के रूप में अपनाया जाए। बाइबल के अनुवादक सेंट जेरोम को त्योहार के कारण के त्योहार के कारण 30 सितंबर को अंतरराष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाया गया। सेंट जॉन जेरोम ने बाइबल के अनुवाद किए थे, उन्हें अनुवादकों तक पहुंचाया था और इसलिए अनुवाद के माध्यम से ऐसी ज्ञान संपदा को, ऐसे तमाम तरह के वैचारिक संपदा को संरक्षित करने का एक उपक्रम, एक एक मार्ग इसके माध्यम से उद्घाटित हुआ। संयुक्त राष्ट्र संघ के अन्य दिवस महत्वपूर्ण होते हैं, उसी तरह अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस भी एक महत्वपूर्ण दिवस बन गया, क्योंकि इस दिवस के माध्यम से हम सभी देशों की भाषाओं में हो रहे अनुवाद कार्यों, अनुवादकों, भाषांतरकारों, दुभाषियों और भाषा और अनुवाद के क्षेत्र में कार्यरत तमाम समर्पित सारस्वत सेवियों और संस्थाओं की भूमिका को रेखांकित करते हैं, उसे महत्व देते हैं, उसका पुण्य स्मरण करते हैं। दुनिया भर के अनुवाद समुदाय के प्रति हम कृतज्ञता ज्ञापित करते हैं। आज के दिन भारत सहित दुनिया भर के असंख्य विश्वविद्यालयों, शिक्षण संस्थानों और अनुवाद जैसी संस्थाओं में अनुवाद से संबंधित बहुत से संवाद, परिसंवाद, सेमिनार, कार्यशालाएं आयोजन किए जाते हैं। अनुवाद की स्थिति, परिस्थिति, महत्व, तकनीक, संभावनाओं, इतिहास आदि, उसके भविष्य आदि पर सार्थक चर्चा परिचर्चा भी आयोजित की जाती है। इससे यह तो ज्ञात होता है कि अनुवाद की शक्ति को, उसकी उपादेयता को, उसकी प्रासंगिकता को अब पूरे विश्व ने समझ लिया है और उसे आत्मसात करने का एक कार्य भी प्रारंभ किया।
2020 में अनुवाद के अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाने का जो थीम था, वह वस्तुतः वर्ष 20 में थीम तय किया finding the word for a world in crisis यानी संकट में दुनिया के लिए शब्दों की तलाश करना। यह बड़ा पुण्य और पावन उद्देश्य था उन्नीस दो हज़ार बीस के अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस का। इसी तरह 21 का थीम था यूनाइटेड इन ट्रांसलेशन, अर्थात अनुवाद में एकता और संगठन का संकल्प। कहा तो अब यह भी जाता है कि 21वीं शताब्दी अनुवाद की ही शताब्दी है और इस युग में अनुवाद के बिना जीवन में कल्पना भी संभव नहीं है। और यह भी कि अब Google, Amazon, Flipkart, Microsoft, Alibaba ऐसे न जाने कितने ही विश्व की बड़ी बड़ी कंपनियाँ अब इसी दिशा में अपनी वस्तुओं और सेवाओं को बेचने के लिए अनुवाद के माध्यम से बाजार में दिखाई देती हैं। भाषाई अवरोधों को तोड़कर व्यापार में आगे बढ़ना यह भी इन कंपनियों का उद्देश्य बन गया। इसमें न एनटीए और इसमें टीसीएस जैसी बड़ी बड़ी कंपनियाँ भी अब शामिल हो गईं। फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, अलीबाबा, गोडैडी आदि प्रमुख कंपनियों की वेबसाइट का Hindi और अन्य भारतीय भाषाओं में अनुवाद होना इस बात का प्रमाण है कि अनुवाद का महत्व निरंतर बढ़ रहा है, उसकी स्वीकृति बढ़ रही है, उसकी उपादेयता भी बढ़ रही है। आज वैश्वीकरण के दौर में दुनिया के सभी देश एक दूसरे पर काफी हद तक निर्भर करने लगे हैं, क्योंकि कोई भी देश अलग थलग रहकर अपने नागरिकों को न तो अच्छी शिक्षा, अच्छी सुविधाएँ, अच्छा ज्ञान, अच्छी शिक्षा प्रदान कर सकता है, न ही बहुमुखी विकास के लिए वह उन्हें तैयार कर सकता है। सभी साधन प्रदान करने के लिए किसी न किसी भाषा की आवश्यकता असंदिग्ध होती है। इसमें अनुवाद प्रमुख रूप से उभर कर सामने आने लगा है। आज भूमंडलीकरण के इस दौर में विश्व के सभी देशों के नेताओं को विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय क्षेत्रों में, क्षेत्रीय मंचों के कार्यक्रमों में जाने के लिए अनुवादकों और दुभाषियों की मदद चाहिए होती है, उनकी आवश्यकता पड़ती है। सभी देश अपने यहाँ अनुवाद और निर्वचन को बढ़ावा देने के लिए समर्पित दिखाई देते हैं। अनुवाद वास्तव में लेखकीय आत्मा के विस्तार का एक दूसरा नाम है, एक दूसरा अनुशासन है। विश्व की प्रत्येक भाषा के श्रेष्ठ विचारक, लेखक, चिंतक, राजनेता, दार्शनिक, वैज्ञानिक, पत्रकार, डॉक्टर और अध्यापक सभी उनकी हार्दिक इच्छा रहती है कि उनकी उपलब्धि से, उनके ज्ञान से, उनके उसकी उपजी हुई नई नई स्थापनाओं से, उनकी खोजों से पूरी दुनिया को लाभ प्राप्त हो और विश्व के लिए वो अपने प्रदेय को प्रस्तुत कर सकें।
उसे भाषाई बैरियर रोक ना सकें और वह अपनी उपलब्धियों की कीर्ति के साथ विश्व नभ पर उपस्थित हो सकें। इसके लिए वह चाहते भी हैं कि उनके प्रदेय का देश विदेश की अनेक भाषाओं में अनुवाद हो और उस अनुवाद को पढ़कर ज़्यादातर अधिकांश लोग उपकृत हों, लाभान्वित हों। भाषा, जाति, धर्म, समुदाय, राज्य या राष्ट्र आदि की सीमाएँ लांग कर, उनका अतिक्रमण कर या तो रचना को वह अन्य भाषाओं में भेजना भिजवाना चाहता है या वह चाहता है कि अन्य भाषा भाषी ये बैरियर तोड़कर उसकी रचना तक साधिकार और निर्बाध पहुंचे, उसका आनंद लें। पठनीयता निरंतर उपलब्ध हो और वो लक्ष्य भाषा जो पाठकों की भाषा है, उस भाषा में उस रचना का आस्वाद ले सकें। यह सब केवल अनुवाद से ही संभव होता है और अभी तक हो भी सका है। अन्यथा हम इसकी कल्पना नहीं कर सकते। कोई भी व्यक्ति विश्व की समस्त भाषाओं को न तो सीख सकता है, न जान सकता है। हम एकाधिक कुछ भाषाएँ सीख लें, पढ़ लें और उसके माध्यम से परस्पर अनुवाद के कार्य को आगे बढ़ाएँ, यह विश्व के लिए बड़ा उपकार का काम माना जाता है। अनुवाद वास्तव में संवेदनाओं और स्पंदनों को जोड़ने वाला एक सूक्ष्म सूत्र है। इस दुष्कर दुस्साध्य कार्य को भाषा साधना ने ही संभव कर दिखाया है। इसलिए साहित्य विशेष के संदर्भ में तो इसे परकाया प्रवेश की साधना भी कहा जाता है। परकाया प्रवेश विरले विलक्षण साधक ही कर सकते हैं। सभी के लिए यह संभव नहीं होता कि अनुवाद के विषय में कह सकते हैं कि ये तो घर है प्रेम का, खाला का घर नहीं, शीस उतारे भुई धरे तो ही घर में जाई। मित्रों, वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस 30 सितंबर के अवसर पर हम अनुवाद और अनुवादकों के प्रति आज कृतज्ञता ज्ञापित कर रहे हैं और इस अनुवाद कर्म की रचना धर्मिता को, उसकी रचना यात्रा को हम एक सृजनात्मकता से जोड़कर देखने का प्रयास कर रहे हैं। वस्तुतः यह इतना सहज कार्य नहीं है जितना प्रतीत होता है, लेकिन यह उतना ही आनंदप्रद भी है जितना प्रतीत नहीं होता। इस विषय को यहाँ विराम देते हुए पुनः आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।